तो brothers and sisters of India, एक बार फिर हम लोग Mathematics के ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर के 10 ऑल MCQs देखेंगे। पिछले वाले वीडियो में हमने पहले 10 सवाल लगाए थे, इस बार फिर से 10 सवाल लाएंगे और ऐसे करते करते हर चैप्टर में हम लोग कितने सवाल लगाने वाले हैं, 100। तो इससे CENTUM'S CENTUM कंप्लीट हो जाता है। हर एक चैप्टर में आपको 100-100 सवाल मिलेंगे और इस तरीके से आपका जो बोर्ड एग्जाम्स की, आने वाले बोर्ड एग्जाम की तैयारी है वो बहुत ही जबरदस्त तरीके से हो जाएगी। तो चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है, अगर आप चाहें तो इसे पॉज कर दें और आप सॉल्व कर लें, उसके बाद हम लोग आंसर मैच कर लेंगे। सो, क्या क्वेश्चन है? Question is the value of cos square 17 degrees minus sine square 73 degree is how much. तो आपको देख के अंदाजा लग ही गया होगा कि ये जो एंगल्स हैं ये तो नॉन स्टैंडर्ड एंगल्स हैं, इनकी वैल्यू हमें बिना ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल देखे हुए नहीं पता चलती, तो इसीलिए इसमें तो वैल्यू याद रखना तो इम्पॉसिबल है। सो हेंस ये सवाल कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के माध्यम से बन जाएगा। सो, कैसे? Cos square 17 degrees, okay, cos square 17 degrees को दोस्तों हम लिख सकते हैं cos square 90 minus 73 degrees, लिख सकते हैं या नहीं? 17 is 90 minus 73। Now हमें पता है कि cos 90 minus theta क्या होता है दोस्तों, sin theta. इसको कहते हैं complementary angle relation. So cos of 90 minus theta is sin theta. अगर आपको याद नहीं है तो फिर से यहीं पे याद रख कर लीजिए, sin 90 minus theta is cos theta. So इस वाले इक्वेशन का हम प्रयोग करेंगे यहाँ पे। तो देख सकते हैं cos 90 minus theta is sin theta, यहाँ थीटा जो है 73 डिग्री है, तो हम इसको लिख सकते हैं क्या दोस्तों, sin square 73 degrees. ठीक है दोस्तों, so cos square 17 degrees is equal to sin square 73 degrees. अब आप अगर इस पूरे ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन को देखेंगे तो cos square 17 को मैं लिख सकता हूं sin square 73, जो अभी हमने ऊपर प्राप्त किया, और ये है sin square 73 degree जो, राइट। सो ये cos square 17 की जगह हमने क्या लिख दिया, sin square 73, और sin square 73 यहाँ क्वेश्चन में ऑलरेडी मौजूद था। So hence difference is zero my friends. Once option option C होगा यहाँ पे। और आपको पता है कि आपके ओएमआर शीट में कैसा होगा, चार ऐसे बबल्स दिए हुए रहेंगे और आपको पेन या पेंसिल के माध्यम से वो बताएंगे आपको किस चीज का प्रयोग करना है, तो आप आपको इसे बबल करना होगा, राइट। ओएमआर शीट शीट होती है ऑप्टिकल मार्क रीडर, तो इससे इस शीट को आप मशीन में डाला जाएगा और मशीन से आपकी मार्किंग निकाली जाएगी। ठीक है, सो आपको पूरे ध्यान से सही ऑप्शन को बबल करना है। चलिए दूसरे सवाल को देखते हैं। 11 नंबर हो गया, 12वां number. So value of cos square 20, cos cube, sorry cos cube 20, cos cube 70, sine cube 70 minus sine cube 20, ये आपको दे रखा है, हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। फिर से आप देखेंगे तो ये नॉन स्टैंडर्ड एंगल है कि नहीं। अगर नॉन स्टैंडर्ड है दोस्तों तो आपको पता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर वही cos of 20 degrees can be written as cos of 90 minus 70, है ना, क्योंकि 20 डिग्री जो है 90 माइनस 70 degree, 90 minus 70 degrees. So cos of 90 minus 70 degrees will be how much, कितना होगा ये, sin 70 degrees दोस्तों, and then this is done, है ना, sin sin 70 degrees. तो दोस्तों चलिए अब हम इसको यूज करते हैं। और सिमिलरली अगर आप देखेंगे डिनोमिनेटर में भी आ, तो यहाँ sin 20 है, sin 20 को हम क्या लिख सकते हैं, similarly sin 20 degrees can be written as cos of 70 degrees. ठीक है दोस्तों, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के रिलेशन से। चलिए अब आप अब आप इसको सॉल्व कीजिए। सो, क्या मैं cos cube 20 को क्या लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं sin cube 70 degrees, है या नहीं, और दूसरा उसके साथ cos cube दे ही रखा है। तो चलिए अब इसको फॉर्मली यहां लिखते हैं। तो दोस्तों वो जो एक एक्सप्रेशन है वो ये कुछ हो जाएगा, sin cube 70 degrees minus cos cube 70 degrees, ठीक है दोस्तों, डिवाइडेड बाय, अगर आप देखिए ये है sin cube 70 degree, सो मैं इसको नहीं छेड़ रहा हूं, ये तो सेम है, और sin cube 20 degree क्या हो जाएगा, cos cube 70 degree, so cos cube 70 degrees, है ना। तो ये आप देख रहे हैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम है, तो दोस्तों इसका आंसर क्या है, 1। सो बारहवां सवाल का आंसर होगा ऑप्शन सी 1। फिर से बबल करते समय आप ध्यान रखेंगे और ध्यानपूर्वक उसको बबल करेंगे। Let's go to question number 13। चलिए इसमें भी एक एक्सप्रेशन दे रखा है, एक्स कॉस एक्स कोसिकेंट है, ये कोसिकेंट आप देखिए, cosecant square 30, secant 45, 8 cos square 45, sine square 60 is equal to tan square 60 minus tan square 30। So ये स्टैंडर्ड एंगल का प्रॉब्लम है दोस्तों, आप देख रहे होंगे 30, 45, 45, 60। लास्ट वाले वीडियो में मैंने आपको एक शॉर्टकट बताया था कि कैसे आप अगर मान लीजिए ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज भूल गए हो रेशियोज के, तो कैसे आप इमीडिएटली उस टेबल को बना सकते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसके पिछले वाले वीडियो में आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए, if x into cosecant 30 guys, cosecant is 1 upon Sine, sine is sine 30, तो अच्छा तरीका ये होता है कि आप सारी वैल्यूज लिख लें। Sine 30 is equal to half, so cosecant 30 कितना होगा दोस्तों, 2, उल्टा 1 अपॉन साइन, राइट ना। Secant 45 degree, secant 45 is root two, 1 upon cosec, so secant और secant 45 degree is is equal to root two. उसके बाद कॉस 45 आप जानते हैं, cos 45 is 1 upon root two, ठीक है। साइन स्क्वायर 60 है तो साइन 60 की वैल्यू भी आप जानते हैं, साइन 60 कितनी होती है, रूट थ्री अपॉन टू। अच्छा, tan 60 की वैल्यू कितनी है ये आपको पता है, रूट थ्री, और tan 30 की वैल्यू ये होती है वन अपॉन रूट थ्री। तो सारे वैल्यूज लिख लेने के बाद आपके साथ आपके आपके लिए ये आसान हो जाएगा। तो कोसिकेंट स्क्वायर 30, चलिए देखें, कोसिकेंट स्क्वायर 30 इज 2, लेकिन स्क्वायर करना है तो 2 square into secant square 45, so secant 45 is root two, उसका स्क्वायर कर देंगे तो root two square, right, divided by 8 into cos square 45, cos square 42 45 will be 1 by root two square into sine square 60, so root three square by two square, correct दोस्तों। Now this is equal to, ये बराबर है किसके, tan स्क्वायर 60 के, tan स्क्वायर 60 मतलब root three square, tan square 30 मतलब 1 बाई रूट थ्री स्क्वायर। चलिए अब तो क्या है, सिंपल सॉल्व करें इसको। सो दिस इंप्लाइज x बराबर x into four into two divided by eight into one by two into three by four, है जी, और ये बराबर किसके है, थ्री माइनस वन बाई थ्री के, ठीक है। ये फोर इंटू टू और ये एट गया, और अब इसको अगर आर एच एस को सॉल्व करूं तो ये हो गया थ्री थ्री ज़ा nine minus one by three. I hope this is okay. चलिए दोस्तों, सो ये हो गया आपका आठ बटे तीन, सो ये टू और ये फोर चला जाएगा न्यूमरेटर में, थ्री नीचे आ जाएगा और ये x, so eight by three x is equal to eight by three. अब यहां से तो कोई भी आराम से ये बता सकता है कि x की वैल्यू क्या होगी, वन, और आपको मिल जाएंगे एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन के मार्क्स। बहुत बढ़िया। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 13। क्या सीखा हमने, आपको ये नंबर्स याद रखने हैं, ये रेशियो याद रखने हैं। अगर आप इसमें गड़बड़ करेंगे तो आपका स्कोर हो जाएगा गड़बड़। तो आपको सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज कंठस्थ अच्छे से याद रखने हैं। चलिए देखें सवाल संख्या 14। If A and B are complementary angles, then sin A is equal to sin B, cos A is equal to cos B, tan A is equal to tan B और secant A is equal to cosecant B. Clearly, if A and B are complementary angles, complementary angles क्या होता है दोस्तों? दो एंगल्स का सम अगर 90 डिग्री हो तो उन्हें कहते हैं complementary angles. So A and B are complement angle, complementary angles if A plus B is 90 degree. So sin A, और हम जानते हैं sin A बराबर होता है cos of 90 minus A के बराबर।
है ना। साइन ए क्या होता है, कॉस 90 माइनस ए के बराबर, ठीक है। उसी तरह कॉस ए क्या होता है, साइन ऑफ 90 माइनस ए के बराबर, ठीक है जी। तो यहां से हम लिख सकते हैं sine A is equal to cos B, तो ऐसा तो कोई रिलेशन नहीं दिख रहा, sine A sine B, sine A sine B के बराबर तो नहीं हो सकता भाई, है ना। ये तभी एक एक केस में पॉसिबल है वैसे, अगर ए और बी 45 डिग्रीज दोनों एक ही हो जाएं तब, लेकिन ये तो दे, दे रखा है नहीं कि ए और बी इक्वल है, तो इसलिए हम वो केस नहीं लेंगे। Similarly cos A will be equal to sine B, because 90 minus A, you can see यहां से हम लिख सकते हैं ना A is equal to 90 minus B या B is equal to 90 minus A. So बस हमने इस 90 माइनस ए को बी से सब्स्टिट्यूट कर दिया है ना, और इधर इस 90 माइनस ए को यहाँ फिर से बी से सब्स्टिट्यूट कर दिया, तो ये दोनों तो हो गए। फिर तीसरा क्या होता था, tan A is equal to cot 90 minus A, my dear friends, that means in this case ये क्या हो जाएगा, cot B। तो cot B भी जो tan A और tan B के बराबर दे रखा है, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये एक सही बचता है, ये भी चेक कर लेते हैं। वन बाई सीकेंट ए क्या होता है दोस्तों, वन बाई कॉस ए, तो आप कह रहे हैं one by cos A is one by sine B, which is actually true. Why? Because देखिए अगर कॉस ए बराबर साइन बी होता है तो इसका रेसिप्रोकल भी बराबर होगा, कॉस ए का reciprocal one upon cos A और साइन बी का reciprocal one upon sine B. So hence I can conclude that secant A is equal to cosecant B. है जी, तो ये तो हो गया सवाल संख्या चौदह। तो इसका आंसर क्या था दोस्तों, डी, विदाउट एनी डाउट। चलिए आगे बढ़ रहे। तो ये है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। यहां पे भी आप देखें तो ये इक्वेशन है, x की वैल्यू पूछा जा रहा है, if x sin 90 minus theta into cot 90 minus theta is cos 90 minus theta, then find x। चलिए बनाते हैं इसको। तो x तो ऐसे ही लिख देंगे, sin 90 माइनस थीटा क्यों दे रखा है आप खुद ही पूछिए ये सवाल। sin 90 माइनस थीटा इसलिए दे रखा है कि आप ये इनवाइट कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है आपको कि आप ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल यहाँ पे लगा डालें। सो sin 90 माइनस थीटा आप already you know cos theta होता है, है ना, अभी पिछले वाले स्लाइड में भी देखा था। अभी cot 90 माइनस थीटा क्यों दे रखा है, क्योंकि ये हो जाएगा tan थीटा दोस्तों, और इस तरफ cos 90 माइनस थीटा क्या होता है, sin थीटा दोस्तों। डन। तो दोस्तों क्या बन गया ये, cos थीटा और tan थीटा को मैं क्या लिख सकता हूं, sin theta upon cos theta, बड़े आराम से प्यार से, और ये हो गया sin थीटा। ठीक है जी। अब आप देखिए इसमें तो मतलब आप आंख बंद करके भी अगर इसको देखें तो सारे कैंसिल, या यहाँ पे बस ये ध्यान रखना है कि कोई भी जीरो ना हो, बट चूंकि कुछ दे नहीं रखा है तो हम अज्यूम करेंगे कि साइन थीटा जीरो नहीं है, कॉस थीटा भी जीरो नहीं है। तो हेंस दोस्तों क्या बच गया, x बराबर वन, because everything gets cancelled, तो x बराबर वन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें, ऑप्शन संख्या बी is right. ठीक है, ये हो गया फिफ्टींथ वन। आप देख रहे होंगे कितनी जल्दी जल्दी ऐसे सवाल लगाए जा सकते हैं, करेक्ट। अगर आप प्रैक्टिस में हो अच्छी तरीके से ये सारे अगर आप 100 सवाल देख डालें तो हमारा, हम, हम गारंटी के साथ कह सकते हैं कि आपको बहुत अच्छे नंबर आने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और सवाल संख्या 16, इसमें भी क्वेश्चन पहले पढ़ें। If x tan 45 cos 60 is equal to sin 60 cot 60 then x is equal to, तो क्या पहले आप डिमांड ऑफ द क्वेश्चन जानिए। डिमांड ऑफ द क्वेश्चन क्या है, x की वैल्यू जाननी है। x क्या है भाई, यहाँ पे मौजूद है तो ठीक है। और दिख क्या रहा है, tan 45 cos 60, इसकी सारी वैल्यूज आपको याद होंगी, तो चलिए लगाते हैं। Tan 45 होता है 1 विदाउट डाउट, cos 60 होता है हाफ, आपको याद होना चाहिए, sin 60 होती है रूट थ्री बाई टू और cot 60 होता है वन बाई रूट थ्री। दोस्तों यही है वैल्यूज। सो आपको अगर याद हो तो इसमें तो कोई जान ही नहीं है। इस सवाल में 2 और 2 गए, सो x बराबर 1 वंस अगेन, सो ये तो एक की झड़ी लग गई है। So once again x equals to 1 my dear friends. तो क्वेश्चन नंबर 16, सो आपने अगर यहां तक सारे सवाल देख लिए हैं तो आपने 16 सवाल लगा लिए दोस्तों, बहुत बढ़िया काम। इसी तरह करते करते आप 100 सवाल लगा जाएं और 100 में 100 पाएं। आगे बढ़ते हैं। If ABC of a triangle ABC form an increasing AP, now ये इंक्रीजिंग एपी क्या बला है, इंक्रीजिंग एपी जो आप पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे इसके सेकंड सेमेस्टर में, बट बहुत लोगों को ये पता होगा, लेकिन बहुत लोगों को ये नहीं पता होगा, तो इस फॉर्म में सवाल नहीं देंगे। वो क्या कर सकते हैं, ऐसा कह सकते हैं कुछ कि two B is equal to A plus C. अगर ये अगर एपी में होता तो भी यही रिलेशन आपको यूज करना है। तो फर्स्ट टर्म का एग्जाम है तो आपको ये क्वेश्चन दे सकते हैं कि भाई अगर एबीसी एक ट्रायंगल का एंगल है और ये रिलेशन उनके बीच में है, two times B is equal to A plus B. अगर थोड़ी देर के लिए आप इसको भूल भी जाएं, मान लीजिए आपने एपी नहीं पढ़ा है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन नहीं पढ़ा है, तो इसे भूल जाएं, तो मान लीजिए मैं दे रहा हूं ये आपका रिलेशन इधर है two B is equal to A plus C, then sine B, so we have to find out sine value of B, angle B. है जी, हाँ जी दोस्तों, सो कैसे निकालेंगे, आ, कैसे आप देखिए ये क्या है, साइन ऑफ बी आपको निकालना है। So what is sine of B by the way, तो चलिए निकालते हैं sine of B. So two B is equal to A plus B, A plus C है, और आप एंगल सम प्रॉपर्टी अगर लगाएंगे दोस्तों तो A plus B plus C कितना होगा, ये आपने नाइन्थ ग्रेड या उससे पहले पढ़ा होगा, ये एट वन एटी डिग्रीज। नाउ आपको पता है कि ए और ए प्लस सी को अगर जोड़ दें तो आपको टू बी मिल जाएगा, है ना, यहां से देखिए टू बी। तो can I write this as B plus A plus C, ये लिखता हूं मैं, is equal to one eighty degrees. इससे देखिए बी की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी, B plus A plus C को क्या लिख सकता हूं मैं, टू बी।
लिख सकता हूं ना, ये देखिए two B. So this is equal to 180 degrees. अब इस चीज, इस टर्म से आप चिंतित ना हो, आपको इस एग्जाम में एपी टर्म का यूज नहीं आएगा, बट वो आपको ये लिख के दे सकते हैं, है ना। तो ठीक है, तो ये हो जाएगा three B is equal to 180 degrees. So B तो क्लियरली दोस्तों आ जाता है 60, और 60 की साइन वैल्यू तो आपको बचपन से ही पता है, है ना। What is sine 60 degrees guys? Sine 60 degrees is root three upon two. So hence answer is B, B for Bombay. Okay, so let's move ahead and go to question number 18. What does the question say? Read, दो बार पढ़ें, क्योंकि MCQ दोस्तों खतरा है इसमें। खतरा क्या है कि सब्जेक्टिव सवाल रहते हैं जहां पे स्टेप्स लिखना है होता है तो स्टेप मार्किंग हो जाती है, तो वो तो बड़े आराम से आपको कुछ ना कुछ नंबर तो मिल जाएगा अगर भी आप गलत भी कर दिया आपने। यहां तो दोस्तों कोई गुंजाइश ही नहीं है ना, अगर आपने मिस किया सवाल तो भैया गए 12 के भाव में। तो चलिए अब इसको बनाएं केयरफुली। तो सबसे पहला नियम है कि आप उसको पढ़ें ढंग से, दो बार पढ़ें। If theta is an acute angle, okay, such that secant square theta is 3, okay, so these are the two information, ये दो information मिल गई। Then the value of this item is how much, okay. So ये क्या कह रखा है, acute angle, मतलब क्या हो गया acute angle, मतलब थीटा जो है 90 डिग्री से कम है, 0 और 90 डिग्री के बीच में है, ठीक है। Such that secant square is, secant की वैल्यू दे रखी है। Then हमें क्या निकालना है, tan square minus cosecant square, tan square plus cosecant square. तो इसको या तो आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज के माध्यम से निकाल लीजिए, या फिर जो हमने सीखा था, तो हमने जो सीखा था कि सीकेंट स्क्वायर, अगर सीकेंट स्क्वायर 3 है दोस्तों, सो सीकेंट थीटा क्या होगी, प्लस माइनस रूट थ्री होगी ना, प्लस माइनस रूट थ्री। लेकिन चूंकि थीटा जो है 0 और 90 के बीच का एंगल है, तो नेगेटिव वैल्यू तो दोस्तों पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज 0 से 90 के बीच में अगर एंगल है तो सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पॉजिटिव होते हैं। तो hence we can rule out the negative sign and we can say secant theta is equal to root three. Why? Since 0 theta less than 90, है जी, अक्यूट एंगल है, ठीक है दोस्तों। तो secant theta is root three, ठीक है। सीकेंट थीटा की वैल्यू अगर मिल गई तो क्या हम फिर से सारे अदर रेशियोज की वैल्यू नहीं निकाल सकते? या तो आप ट्रायंगल बना लें, या फिर आप क्या करेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज करेंगे। Let's say ये थीटा है, तो सीकेंट थीटा क्या होता है दोस्तों? सीकेंट थीटा होता है हाइपोटेन्यूज बाई बेस, अगर आपको याद हो। अगर वो नहीं याद है तो कॉस से जाएंगे। कॉस क्या होता है? बेस बाई हाइपोटेन्यूज। तो सीकेंट होता है रेसिप्रोकल ऑफ कॉस, तो बेस बाई हाइपोटेन्यूज। तो बेस क्या दे रखा है? रूट थ्री, सॉरी हाइपोटेन्यूज क्या दे रखा है? रूट थ्री, और बेस को आप मान सकते हैं 1, है ना, इसीलिए root three by one, you can treat it like that, root three by one. Can I not find this one, this perpendicular, very easily? How? Pythagoras theorem. So hence root three square is equal to p square plus one square दोस्तों, इज़ इट? बहुत ही ज्यादा सरल सवाल। सो ये तीन बराबर p square plus one. So दोस्तों क्या मिल गया आपको, पी स्क्वायर की वैल्यू टू। सो पी की वैल्यू क्या होगी, रूट टू। मैं यहां नेगेटिव रूट टू को नेग्लेक्ट कर रहा हूं क्योंकि थीटा is और है ना, जो p की वैल्यू सिर्फ निकालनी है मेरे को, तो परपेंडिकुलर की लेंथ हो गई रूट टू, नेगेटिव लेंथ हो नहीं सकता। रूट टू, p की वैल्यू हो गई रूट टू, रूट टू हो गई तो अब सब सारे निकल, सारे वैल्यू निकल जाएंगे। tan थीटा की वैल्यू क्या हो गई, तो मैं यहाँ पे क्लियरली लिख देता हूँ रूट टू, तो tan थीटा हो गई आपकी रूट टू बटे वन बराबर रूट टू। बहुत बढ़िया, perpendicular by base is tan theta. अच्छा दूसरा क्या है, कोसिकेंट थीटा की वैल्यू। कोसिकेंट थीटा की वैल्यू कितनी दे रखी है और क्या होती है, वो होती है हाइपोटेन्यूज बाय परपेंडिकुलर, है जी, और ऑपोजिट बाय, और सॉरी हाइपोटेन्यूज बाय ऑपोजिट, है ना। तो आप हाइपोटेन्यूज बाय परपेंडिकुलर करेंगे तो हाइपोटेन्यूज तो रूट थ्री था और परपेंडिकुलर रूट थ्री टू था, so root three by root two, ये हो गई कोसेक थीटा की वैल्यू। चलिए अब जो ऊपर दे रखा है ये इसको कैलकुलेट करते हैं। tan स्क्वायर थीटा क्या हो गया, root two square minus cosecant cosecant square लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, root three square by root two square divided by same चीज root two square plus root three square by root two square. So दोस्तों ये वैल्यू क्या हो जाएगी, two minus three by two divided by two plus three by two, yes और नो। सो इसको सिंप्लीफाई अगर आप करेंगे तो ऊपर मिलेगा four minus three by two divided by four plus three by two दोस्तों। So that is one by two divided by seven by two, which is nothing but one upon seven. So hence 18 का तो ऐसा कुछ प्रतीत हो रहा है कि आंसर जो है वो है डी, वन अपॉन सेवन। ठीक है, समझ में आ गई वैल्यू। तो ये एक तरीका आप अपना सकते थे। दूसरा आप क्या कर सकते थे कि tan स्क्वायर को आप लिख लें, इस आइडेंटिटी को यूज करें, कौन सी, so secant square theta is equal to one plus tan square theta, ये आइडेंटिटी आपको पता है। तो tan स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगी, secant square theta minus one, तो ये तो वहीं से निकल गया। अच्छा कोसिकेंट स्क्वायर थीटा क्या होती है, कोसिकेंट स्क्वायर थीटा होती है वन अपॉन साइन स्क्वायर, है ना दोस्तों, one upon sine square. So one upon sine square को लिख सकते हैं one upon one minus cos square theta, और वन माइनस कॉस स्क्वायर को लिख सकते हैं one minus one upon secant square cos secant square theta, like that. So यहाँ सीकेंट स्क्वायर के टर्म्स में मैंने रिड्यूस कर दिया, वैल्यू डालेंगे, सारे टर्म्स निकालेंगे और फिर से सॉल्व करेंगे। तो जो भी तरीका आपको सूटेबल लगे, आसान लगे, आप वो अपना सकते हैं। चलिए ये सवाल क्या है, ये एक सीरीज जैसी। तो ये सवाल क्या है, इसमें tan 1 degree, tan 2 degree, tan 3 degree, dot dot ऐसे करते करते tan 89 डिग्री तक आप जा रहे हैं। अगर आप देखें यहाँ पे नोटिस किया हो तो tan 90 मिसिंग है, tan 90 मिसिंग है। इसका मतलब क्या होता है, tan 1 2 3 4 5 ऐसे करते करते 89 तक पहुंच गए हैं, है ना। Tan 90 मिसिंग है क्योंकि आप जानते हैं tan 90 जो है वो अनडिफाइंड होता है, not defined, is not defined. Tan 90 की वैल्यू नॉट डिफाइंड है, है ना। तो अब इसकी वैल्यू निकालनी, देखने में तो डरावना लग रहा है भाई, क्या है ये, बहुत ही डरावना है। tan 1 2 3 तो पता ही नहीं है, but most of you would have done this problem before. It's a question of complementary angles again. So अगर आप इसको ध्यान से देखें तो इसको हम लोग ऐसे पेयर अप कर सकते हैं, tan 1 degree into tan 89 degrees. मैंने आपको क्या बोला था कि जब भी ऐसे वियर्ड लुकिंग एंगल्स हों जिसकी वैल्यू आपको पता नहीं है तो उसमें आप बड़े आराम से ये अज्यूम कर सकते हैं कि ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का ही सवाल होगा। So tan 1 tan 89 I can pair them up, product हो रहा है। सो tan 2 को मैं tan 88 के साथ पेयर अप कर रहा हूं। क्यों पेयर अप कर रहा हूं, अभी एक मिनट में पता चल जाएगा। इसको ऐसे पेयर अप करते जाएंगे तो लास्ट पेयर क्या होगा, tan 44 तक आप जाएंगे और उस तरफ मिलेगा आपको tan 46, है ना। तो आप इधर से देखिए 1 से 2 पे जा रहे हैं, 2 से 3 पे, ऐसे करते करते आप 44 तक जाएंगे और यहाँ पे रिड्यूस हो रहा है 89 से 88, इसके बाद 87, ऐसे करते करते आप 46 तक जाएंगे। ठीक है, आप ये देख सकते हैं क्योंकि अगर आप देखें तो दोनों का सम जो है 90 हो रहा है। यही चीज हम इस, इसका फायदा उठाएंगे हम इस चीज का कि दोनों का सम 90 है, that means they are complementary angles. Okay, और एक लास्ट में बच जाएगा tan 45 डिग्री, उसको हम क्यों निगलेक्ट करें, ये भी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब आप ये देखिए कि tan 1 और tan 89, tan 89 को हम बड़े आराम से क्या लिख सकते हैं, cot of 1 degree, isn't it? कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि tan of थीटा क्या होता है, cot of 90 minus theta, ये हमने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में पढ़ा था। तो tan 1 into cot 1, then tan 2 into cot 2, similarly ये cot 2 हो जाएगा। इसी तरह tan 3, तीसरा जो टर्म होगा वो tan 3 और cot 3 हो जाएगा। ऐसे करते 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 आप कहां तक पहुंचेंगे, tan 44 and cot 44 into cot 44, correct no? ये एक पेयर हो गया, ये एक पेयर हो गया, और लास्ट में tan 45 की वैल्यू आपको पता ही है 1, है ना। अब ये देखिए tan और cot ये तो रेसिप्रोकल होते हैं, इन दोनों को आप, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा 1, तो सारे रेसिप्रोकल्स हैं तो इनका प्रोडक्ट क्या होता चला जाएगा 1 1 1, all are 1, all the factors are 1, there are how many ones, 45 ones are there. So basically आप 1 into 1 into 1 into ऐसे 45 ones and 1, product of all ones is 1 only. So hence my dear friend, 19th uh, question answer is very clearly A. Okay, let's see the next one.
तो ये क्या है, the value of cos one, similar looking but tan की जगह अब कॉस है, और कहां तक जा रहा है, 180 तक। ओ माय गॉड, अब आप बोलेंगे यार कॉस 180 डिग्री ये तो पढ़ा ही नहीं कभी, क्या होता है कॉस 180, कॉस 180 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, हमने तो पढ़ा ही नहीं है ये, हम तो कॉस 90 तक की वैल्यू जानते हैं, उसके आगे तो कुछ नहीं जानते। लेकिन ये हो क्या रहा है, ये है कॉस 1, ये कॉस 2, ऐसे करते करते कॉस 89 तक आएगा, फिर कॉस 90 भी हो रहा होगा, फिर कॉस 91 हो रहा होगा, ऐसे करते करते आप पहुंच गए हैं कॉस 180 डिग्री। ये डॉट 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 का मतलब क्या है, ये कंटिन्यूअसली इसी ट्रेंड को फॉलो करता चला जाएगा। सो कॉस 1, कॉस 2, कॉस 3, ऐसे करते करते कॉस 180 डिग्री तक पहुंच जाएगा। तो उसका इसमें कितने कितने सारे हैं, 180, 180 ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू है। लेकिन इसको निकालें कैसे, निकालने की जरूरत ही कहाँ है, क्योंकि देखिए बीच में एक प्रोडक्ट है कॉस 90, और कॉस 90 क्या होता है दोस्तों, कॉस 90 होता है जीरो डिग्री। अब जीरो को तो किसी रईस के धन से मल्टीप्लाई कर दें, जीरो से मल्टीप्लाई कर दें किसी रईस के धन को, तो उसका कितना हो जाता है धन, जीरो। सो ये जीरो है, ये आ गया जीरो बड़े आराम से, इसमें तो कोई सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। कॉस 90 देखा आपने और जीरो मारा बड़े आराम से, और ये आ गया बी, इसका बी। तो इस वीडियो में भी हमने कितने सवाल लगा लिए, दस और सवाल लगा लिए दोस्तों। दस हमने पिछले वाले में लगाए थे, दस इस वाले में लगाए, तो टोटल आपने बीस सवाल लगा लिए एमसीक्यू टाइप के। तो अगर आप रेस्ट ऑल भी ऐसे जब सवाल लगा जाएंगे तो आपका मार्क्स बहुत अच्छा आएगा। तो इसी सिलसिले को जारी रखेंगे, अभी के लिए इतना ही। तो मिलते हैं अगले बार फिर से अगले वीडियो में। तब तक आप लोग क्या कर सकते हैं, इस सवालों इन सवालों को एक बार फिर लगाने की कोशिश करें खुद से, आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए धन्यवाद। जम के पढ़ाई करो दोस्तों, बाय बाय।